फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर स्वागत है हमारे चैनल में। प्रिय दर्शकों, आज फिर एक बार नई कहानी और नई वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। हेलो फ्रेंड्स, आज की कहानी बड़ी ही ज्ञानवर्धक और रोमांचक है। कहानी का शीर्षक है, भगवान शिव का जन्म कैसे हुआ। भगवान शिव के जन्म के बारे में कई कहानियाँ प्रचलित हैं। भोलेनाथ का जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ, किस प्रकार हुआ, इस बारे में पुराणों में अलग अलग बातें कही गई है। भगवान शिव के जन्म से जुड़ी ऐसी ही एक कहानी है। शिव पुराण में लिखा है कि भगवान शिव स्वयंभू है, यानी उनका जन्म अपने आप ही हुआ है। वहीं विष्णु पुराण में बताया गया है कि भगवान विष्णु के माथे से निकलते तेज से शिव की उत्पत्ति हुई थी और उनके नाभि से निकलते हुए कमल से ब्रह्मा जी का जन्म हुआ था। दूसरी ओर शिव पुराण यह कहता है कि एक बार की बात है, जब भगवान शिव अपने घुटने मल रहे थे और उससे निकले मैल से विष्णु जी का जन्म हुआ। बड़े बुजुर्गों बताते हैं कि एक बार की बात है, जब भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी के बीच इस बात पर बहस छिड़ गई कि सबसे महान कौन है। इस बात को लेकर जब दोनों बहस कर रहे थे तो एक खंभे के रूप में महादेव उनके बीच आ गए। वे दोनों इस रहस्य को समझ नहीं पाए और तभी अचानक आवाज़ आई जिसने कहा कि जो भी इस खंभे का छोर ढूंढ लेगा वही सबसे महान कहलाएगा। यह सुनते ही ब्रह्मा जी ने एक पक्षी का रूप लिया और खंभे का ऊपरी हिस्सा ढूँढने निकल गए। वहीं विष्णु जी ने बारह का रूप धारण किया और खंभे का अंत ढूँढने निकल गए। बहुत देर तक खोजने के बाद भी दोनों में से किसी को खंभे का छोर नहीं मिला। दोनों ने हार मान ली। इसके बाद भगवान शिव अपने असली रूप में आ गए। फिर भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी ने मान लिया कि वही सबसे महान है और शक्तिशाली है। यह खंभा उनके जन्म लेने और न मरने का प्रतीक है। इस कारण यह कहा गया है कि भगवान शिव स्वयंभू है, यह वह अमर है। दोस्तों, आपको कहानी कैसी लगी आप कमेंट में अच्छे अच्छे बात बताइएगा और लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें। धन्यवाद। Thank you. Har Har Mahadev.